हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई थिंक आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप मोबाइल से in camera dolly zoom effect कैसे अचीव कर सकते हो। ठीक है, आप मोबाइल का जो कैमरा है उससे आप dolly zoom effect कैसे अचीव कर सकते हो वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। बेसिकली आज मैं आप लोगों को दो टिप्स बताऊंगा जिससे आप dolly zoom effect को अचीव कर सकते हो। एक होगा इन कैमरा एंड जो दूसरा होगा वो होगा वीडियो शूट करने के बाद, नॉर्मल वीडियो शूट करने के बाद आप उसको एडिटिंग के जरिए भी dolly zoom effect दे सकते हो। ठीक है, सो गाइस उसको हम कैसे करेंगे एंड कौन सा एप्लीकेशन यूज करेंगे वो सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखना। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके सो गाइस, आप लोगों को सबसे पहले ये देखना होगा कि आप कौन सा सब्जेक्ट का dolly zoom effect लेना चाहते हो। वो एक पेड़ भी हो सकता है, ठीक है, एक ह्यूमन भी हो सकता है एंड एक बाइक भी हो सकता है। जैसे कि मेरे पीछे आप देख सकते हो यहाँ पर एक बाइक है, तो इसका मैं एक in camera dolly zoom effect लेके आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप मोबाइल से भी कोई भी सब्जेक्ट का dolly zoom effect आप मोबाइल से भी ले सकते हो, मोबाइल से भी शूट कर सकते हो। सो, सबसे पहले हम मोबाइल से देखेंगे कि कैसे हम dolly zoom effect in camera ले सकते हैं एंड उसके बाद एक नॉर्मल वीडियो शूट करेंगे एंड उस वीडियो को भी हम एडिटिंग के जरिए dolly zoom effect ऐड करने की कोशिश करेंगे, dolly zoom effect देने की कोशिश करेंगे उस वीडियो में। सो गाइस सबसे पहले हम ट्राई करेंगे इन कैमरा, तो चलो देखते हैं। Okay so guys, dolly zoom effect को अचीव करने के लिए जो जो कैमरा सेटिंग्स आप लोगों को फॉलो करना है वो मैं आप लोगों को सबसे पहले बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को करना क्या होगा, सबसे पहले आप लोगों को आपका जो मोबाइल है उसके कैमरे में जाना होगा एंड जो वीडियो है वीडियो के ऊपर क्लिक करके आपको जो जूम स्लाइडर है उसको बाहर लेकर आना है। सबसे पहला काम जो होगा वो जो होगा जूम स्लाइडर को बाहर लेके आना। तो उसको आप कैसे लेके आओगे, उसके लिए आप लोगों को डिस्प्ले के ऊपर दोनों फिंगर को रख के इस तरीके से पिंच करना है। तो उससे क्या होगा, आपका जो जूम स्लाइडर है वो बाहर आ जाएगा। तो जूम स्लाइडर को बाहर लेके आने का खासियत क्या होगा, तो इससे आप बहुत ही अच्छे तरीके से आपका जो वीडियो होगा उसको आप जूम इन एंड आउट कर सकते हो एंड उससे जो dolly zoom effect होगा वो आप बहुत ही आसानी से अचीव कर सकते हो। तो इसके बाद आप लोगों को करना क्या होगा, इसके बाद आप जो जूम स्लाइडर है उसको फुल इन कर दो, ठीक है, फुल इन यानी हंड्रेड परसेंट फुल जूम कर लो आप, ठीक है। उसके बाद जिस भी सब्जेक्ट का आप dolly zoom effect लेना चाहते हो उसके सामने जाओ एंड जो आपका फ्रेमिंग है, आपका जो मोबाइल है, जो कैमरे के जो फ्रेमिंग है उसको आप अच्छा करने की कोशिश करो। तो उसके बाद आप लोगों को वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर देना है एंड धीरे धीरे करके आप लोगों को सामने की तरफ जाना होगा एंड जो जूम इन है उसको आप लोगों को धीरे धीरे जूम आउट करते जाना होगा।
जब तक जूम इन से जूम आउट फुल तरीके से नहीं हो जाता तब तक आप आपका जो वीडियो है उसको आप पॉज नहीं कर सकते, ठीक है। आप धीरे धीरे सामने की तरफ जाओगे एंड आपका जो जूम स्लाइडर है उसको आप इन से धीरे धीरे करके जूम आउट करते जाओगे। जब फुल आउट हो जाएगा जूम, उसके बाद आप आपके वीडियो को पॉज कर दो, तो उसके बाद जो फाइनल आउटपुट आएगा वो काफ़ी कमाल का आएगा। सो गाइस, जो वीडियो मैंने अभी रिकॉर्डिंग किया है उसको मैं अभी आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखाता हूँ, आप लोग देखो। आप अगर चाहो तो मोबाइल से आप बहुत कुछ कर सकते हो। मोबाइल का जो कैमरा आता है उसका अगर क्वालिटी थोड़ा बहुत अच्छा होगा ना तो आप मोबाइल से बहुत कुछ कर सकते हो। सिनेमेटिक शॉट ले सकते हो, Dolly Zoom Effect ले सकते हो, बहुत ही अच्छा अच्छा शॉट आप आपकी मोबाइल से ले सकते हो। सो गाइस, देख के आप नीचे कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। सो गाइस, आप लोगों ने देखा कि मैंने in camera dolly zoom effect को कैसे लेना होता है वो मैंने आप लोगों को बता दिया एंड आप लोग शायद समझ भी चुके होंगे कि कैसे in camera dolly zoom effect को हम लोग अचीव कर सकते हैं। वो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस था। आप लोगों को सिर्फ जो जो टिप्स मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे शूट करना है उसको फॉलो करना है, तो आप बहुत ही आसानी से उसको अचीव कर सकते हो, बहुत ही आसानी से आप सीख सकते हो। सो अभी क्या करेंगे, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया कि दो टिप्स बताऊंगा, एक होगा इन कैमरा एंड दूसरा होगा नॉर्मल वीडियो शूट करने के बाद उसको हम Dolly Zoom Effect कैसे दे सकते हैं कोई भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर के ज़रिए। सो गाइस, जो एप्लीकेशन यूज़ करेंगे आज हम वीडियो को एडिटिंग करने के लिए, उस एप्लीकेशन का नाम है VN VIDEO EDITOR। आप पावर डायरेक्टर भी यूज़ कर सकते हो एंड जो काइनमास्टर है उसको भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप VN application को यूज़ करो क्योंकि ये बहुत ही हैंडी है एंड बहुत ही क्विकली आप आपका वीडियो को एडिटिंग कर सकते हो।
Okay so guys, normal footage को Dolly Zoom Effect देने के लिए किस तरीके से आपको वीडियो को शूट करना होगा वो एक बार आप लोग देख लो। जैसे कि गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने जो बाइक है उसको मैंने बिल्कुल फ्रेम के अंदर रखा है एंड थोड़ा-थोड़ा मैं पीछे की तरफ आ रहा हूँ, पीछे की तरफ मैं मूव कर रहा हूँ। इस तरीके से आप लोगों को कुछ सेकंड का क्लिप कैप्चर कर लेना है आपके कैमरे से या फिर मोबाइल से। उसके बाद आप लोगों को इसको बाद में Dolly Zoom Effect देना होगा, वो भी VN VIDEO EDITOR application के मदद से। सो कैसे करेंगे उसके लिए मैं आप लोगों को बाद में दिखाऊंगा कि कैसे करना है। सबसे पहले आप लोग देख लो कि मैंने जो क्लिप अभी रिकॉर्ड किया है वो किस तरीके से रिकॉर्ड हुआ है। ओके सो गाइस, अभी मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है VN VIDEO EDITOR application and अभी मैं इस, अ, फुटेज को, अ, Dolly Zoom Effect देने वाला हूँ। तो कैसे देंगे? सो गाइस, सबसे पहले आप लोगों को देखना होगा कि आपका फुटेज कितने, कितना तक आप लेना चाहते हो, ठीक है। एक्स्ट्रा पार्ट को आप लोगों को डिलीट कर देना है। सो गाइस, यहाँ पर मैंने, अ, कट कर लिया है पहले से ही। तो अभी क्या करेंगे, अभी इसको हम Dolly Zoom Effect देंगे। तो सबसे पहले मैं इस फुटेज के ऊपर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा की फ्रेम करके, ठीक है। तो ये ऑप्शन जिस VIDEO EDITOR application में आप लोगों को मिलेगा उस एप्लीकेशन से ही आप इस इफेक्ट को अचीव कर सकते हो। ऐसा नहीं कि सिर्फ VN VIDEO EDITOR application में आप लोगों को की फ्रेम का ऑप्शन मिलता है, आप लोगों को पावर डायरेक्टर में मिल जाएगा, आप लोगों को काइनमास्टर में मिल जाएगा। आपको सिर्फ एडिटिंग करने का जो तरीका है उसको ध्यान से देखना होगा, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, अभी जस्ट की फ्रेम के ऊपर क्लिक करना है एंड सबसे पहले एक की फ्रेम आप लोगों को ऐड कर देना है, ओके। उसके बाद चले जाना है एकदम एंड में। एंड में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर भी एक की फ्रेम ऐड कर देना है एंड आप लोगों को करना क्या होगा, आप लोगों को सबसे पहले इस तरीके से जूम कर लेना है, ठीक है। आपका जो फ्रेम होगा उसको एकदम जूम कर लेना, जो सब्जेक्ट है उसको जूम कर लेना है, ओके। उसके बाद आप लोगों को देखना होगा कि सबसे पहले कितने तक था, ठीक है, आपका जो सब्जेक्ट है वो कैसा था उसके हिसाब से आपको जो लास्ट का जो पार्ट होगा उसको जूम करना होगा, ठीक है। तो इतने तक था, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, अभी मैं आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखाता हूँ कि जो Dolly Zoom Effect है वो अप्लाई हुआ है या फिर नहीं। सो गाइस आप देख सकते हो बहुत ही कमाल का मोशन आ चुका है वीडियो में। आप लोग एडिटिंग करके भी ऐसा इफेक्ट पा सकते हो, ठीक है। सो ये सिर्फ एडिटिंग का कमाल है, आप लोगों को जस्ट जो की फ्रेम है उसको कैसे यूज करना होता है वो आप लोगों को सबसे पहले अच्छी तरीके से सीखना होगा एंड उसके बाद आप आसानी से इस इफेक्ट को अचीव कर सकते हो।
Okay so guys I think आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही बढ़िया लगा होगा। अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना एंड नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो चलो मिलते हैं एक नए और ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।